हुआ है हलो एवरीवन नमस्कार आप ही के चैनल किष्णा टेडिंग में आप लोगों का स्वागत है आज मैं आप लोगों के लिए एक बैंक निप्टी की वीकली कैलेंडर स्पेड स्टेड़ी लेके आया हूं जो की आज के मार्केट को देखते हैं लो विक्स में बहुत बताऊंगा उपिद करता हूं स्टेड़ी आप लोगों को पसंद आए तो चले स्टेड़ी आपको बता देते हैं स्टेड़ी कब करनी है कैसे करनी है क्या-क्या इसके एडजेस्टमेंट है और कब बनानी है चैनल में हमारे नए हैं तो प्लीज चैनल को मारे जानकारी उस पर हम अपडेट करते रहते हैं तो आप वहां सभी कुछ न कुछ सीख सकते हैं चले स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बता देता हूं बैंग निप्टी की वीकली कलेंडर स्प्रेड़ी है क्योंकि आपको अजेस्टमेंट करके बताऊंगा कि अगर आपको ब और नेक्स टूनेक्स एक्सपायरी का आपको एकलट पुट बाइ करना है तो लेके चलते हैं आपको इस टाक मोग पर और स्टेटजी बना के दिखाते हैं स्टेटजी क्या रहने वाली है कैसे यहाँ पर हम लोग आपको अब दूस्टमें शेवन मार्च ले लेते हैं दस बजए की टाइम में बनाना है और किसमें दस बजए की लगबग आपको बनाना है साथ मार्च का जैसे है तो हम लोग काम करेंगे तो हम क्या करना है वहां पर जो 13 मार्च की एक्सपाइरी है वह वाला हमको सेल करना है ठीक है एट द मनी जो हमारा एटीम होगा उस एटीम को जैसा कि आप लोग यहां पर देख रहे है हमारा स्पोर्ट प्राइज क्या है 47,868 47,868 हमारा स्पोर्ट प्राइज है तो हमारा एटीम प्राइज क्या हो जाएगा 47,900 हमारा स्पोर्ट प्राइज हो जाएगा तो यहां पर हम क्या करेंगे यहां पर हमको सिंपल सा हमको बाइ कर लेना है सोरी यहां पर हमको सेल कर देना है हमने सेल कर दिया इसके बाद हमारा जो नेक्स एक्सपायर ही है 20 मार्च वाली हमको सेम स्टाइक प्राइस का एक लोट हमको बाए कर लेना है इस तरीके से हमारा ये कालेंडर स्प्रेड बन गया है और इसमें जो आप चार्ट देख रहे हैं कुछ इस प्रकार से इसमें प्रविल्टिया प्रॉफिट 52 पर्शेंट के राउंड है और रिस्क रिवार्ड वान इस्टी वन फाइक दिखा रहा है मैक्सिमम लॉस यह आपका और प्रॉफिट भी आपके सामने यह और जो इसमें मार्जीन है बहुत कम लगने वाली है राउंड 30,000 के राउंड आपकी जो मार्जीन लगेगी 30,000 के राउंड लगने वाली है और इसके बाद इसमें आपको अजिस्ट्मेंट कप करना है के बिर्खन रर्यागरज आपके प्रॉफिट फिरे सेंग वेगने वाली है यह जब यह अब अपकर प्रॉफिस करेंगे या फिर उसे हरिये में आपका ट्रेड आ जाएगा तो से श्रू करेंगे तो आगे बताते हैं इसके बाद क्या करना है आपको कशे लेगा कि यहां पर देखिए जो मार्जीन हमारा बहुत कम लगाया तो मैं इसको क्या करता हूं थोड़ा सा लाट इंक्रीज कर देता हूं लोग कि राउंड वन लाग कापिटल यूज करते हैं चलिए 1.26 यानि की 1.26000 के राउंड आपकी कैपिटल यहां पर लग चुकी है कि मैं इसको टाइम फारवड करता हूं और इसको देखते हैं कैसे क्या होता है सके साथ स्टेटजी बनाने का है कि आप लोग खूद से सीखिए कैसे बनाना है कब-कब अड़ेस्टमेंट करना है खूद से सीखिए आप लोग और स्टेटजी को बनाईए बैक टेस्ट करके कुर्पे कंपडेंस आ जाएगा फिर आप लोग करिएगा कि चलिए मैं टाइम फ्रेम आधिया देगंडे फारवर्ड करता हूं 30 मिनिट और यहां पर जो पीनल है आप लोग इसको देखिए और हमारा यहां पर पीनल अभी भी प्रोफिट में चल रहा है अभी भी प्रोफिट में हम लोग और हमारा जो ब्रेक इवन एरिया है अभी बहुत दूर है तो हमको अभी भी कोई अज़ेस्टमेंट करने की जूरत नहीं मैं आपको बता दो अगर कभी भी आपको जब 1.5 परसंट को पर आप भी आपको प्रोफिट दिखे आप उस ट्रेट से निकल सकते हैं एस पर इमोशन कुछ लोगों को बड़ा प्रोफिट की जूरत पड़ती है कुछ लोग छोटे-छोटे प्रोफिट से संतोष्ट हो जाते हैं तो आपी भीपिए 0.7 परसंट की परफिट पर से अभी देखे यहां परापी तो यहां पर्यश्ट से निकल सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं है हम जब तक हमारा ब्रेकिवन एरिया क्रॉश नहीं करेगा तब तक हम लोग इस ट्रेड में बने रहेंगे तो मैं फारवर्ट करता हूँ आगे को अभी देखिए ब्रेकिवन एरिया के लगबग नजदीक हमारा ट्रेड आ रहा है अभी भी हमारा ट्रेड देखिए अभी लॉस में हो चुक है हम लोग है नहीं अभी भी लॉस में हम लोग चल रहा है लेकिन अज़िस्ट्मेंट कब करेंगे जब रेड एरिया कुछ होने को आएगा हो तब आप अड्रियों अड्रियों करेंगे के चलिए कि देखिए कि तो इक्ट में एकुरेट वहां पर आचुका है हमारा ट्रेड और हम लोग यहाँ पर एडजेस्टमेंट करेंगे यहाँ ते इस कंडिशन में हमको जया करना है हमारा जो रूनिंग है वहाँ पर हम लोग अब जो हमारा sport price है आनि की ATM price हमारा जो है वहाँ पर 13 वाली expiry है इसमें हमारा spot price आप लोग देख रहे हैं यहां पर देखिये 47255 हमारा ATM 47300 तो हमको यहां पर इस condition में क्या करना है हमारा trade of loss में चलने लगा तो इस condition में हमको अब जो हमारा ATM है वहां से हमको 400 पॉइंट दूर का एक sell करना है वाल लॉट अब ने लॉट करना है अमने sell कर दिया यहां पर और सेम यहां पर next expiry याई की 20 का सेम 400 पॉइंट उसी strike price को एक लोट हमको बाइ करना है अब देखिये यहां पर हमारा क्या हो गया है यहां पर हमारा double calendar spread बन चुका है हमारा area थोड़ा से बड़ा हो गया और double calendar spread यहां पर बन चुका है तो अगर इस condition में अगर इस area को फिर से break करने की कोशिश करेगा तो भी वहां पर adjustment करके बताएंगे दूसरी adjustment भी है उस condition में आप लोग क्या करेंगे सबसे पहले तो हमने first adjustment कर दिया कर हमको हमारा पहले तो हमको 1.2% का profit मिलना था हम लोगों ने profit लिया नहीं और next जब भी हमको 1.5% या 2% मिलेगा तो हम उस condition में अपना profit book करेंगे तो चलिए मैं फिर से forward करता हूं इसको 30 minutes और देखते हैं आगे एक निट थोड़ा से light चला गया तो यहां पर हम लोगों का नेट थोड़ा slow हो गया एक निट चलिए चलिए अब यहां पर मैं 30 30 minutes फारवट कर रहा हूं आप लोग यहां पर देख सकते हैं जो हमारा profit है 1000 के round हमारा profit यहां पर चल रहा है अभी भी 0.4% का profit में आ चुका है जो हम लोगों का trade loss में था अभी हो profit में आ चुका है अभी देखें यहां पर फिर से हम लोगों का trade जो है और loss में चल रहा है लेकिन आपको trade में बने रहना है loss को देखें घबराना है जब तक break even area cross नहीं होता है फिर से हम लोग कोई adjustment नहीं करने वाले हैं और हमारा जब trade है अभी आप लोग देख सकते हैं हमारा trade profit में आ चुका है फिर से loss में फिर से profit में आ गए है और हम लोग expiry वाले दिन आ चुके हैं और यहां पर हम लोगों का profit है लगबग आधा percent के लगबग हम लोगों का profit यहां पर चल रहा है 0.8% और यहां पर देख सकते हैं आप लोग 1.3% हम लोगों का profit यहां पर हो चुका है तो मुझे लगता है कि sufficient profit है हम लोगों के adjustment करने के बाद trade से निकलने के लिए sufficient profit है 1.3% 3,400 के round हमारा profit चल रहा है मैं इसको और forward करता हूं 1% के लगभग अभी profit चली रहा है और यहां पर 1.2% 1.1% ठीक है अभी देखें टीम बजने वाले हैं लगभग और यहां पर 2% तक लगभग profit यहां पर देखें 2.5% यानिकी 6,600 के रहा हमारा profit है लगभग 3.5% तक अपना profit यहां पर हो चुका है और हमारी expiry यहां पर लगभग हो गई आप लोग देख सकते हैं यह अपना 13 March है और हमारी expiry हो चुकी है हमारा जो profit है 6.7% 18,000 के राउंड profit हम लोगों का हो चुका है अगर फिर से break even अपन एरिया क्राश करता तो उस कंडिशन में हम लोग फिर से adjustment करते हैं वैसे तो मुझे नहीं लगता कि एक बार adjustment करने के बार दोबार adjustment करने की जुरत पड़ेगी तो आप लोग भी ऐसे सीखिए और सेम strategy को बनाईए खुद से और backtest करिए आप लोगों को अच्छी लगे तो डिप्लाइ करिए और जो लोग बाई लोग चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेश कर लें दोस्तों वीडियो को सेर भी करें चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए strategy के साथ तब तक के लिए नमस्कार